Hello Dosto, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 2021 का जितना भी इंडेक्स है इम्पोर्टेंट, वो सभी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे और ये सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। यहाँ से एक क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, और इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान है। तो भारत का कौन सा स्थान है इसमें? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, भारत का चौरासीवां स्थान है। जबकि आपका पहले नंबर पे कौन है? तो जापान है पहले नंबर पे। तो इसमें दो ही चीज़ आपको याद रखना है, मतलब अपना देश किस कितने स्थान पे, तो चौरासी स्थान पे, और फर्स्ट पे कौन है? तो जापान है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका दो नंबर, करा I Q air द्वारा जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार विश्व की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी बनी है? तो विश्व की जो सबसे प्रदूषित राजधानी है ये आपका दिल्ली है, मतलब अपने ही देश की राजधानी दिल्ली है, ये विश्व के सबसे प्रदूषित राजधानी है। ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो I Q air के द्वारा जारी किया जाता है। क्या जारी किया जाता है? तो मतलब एयर क्वालिटी रिपोर्ट जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका तीन नंबर क्वेश्चन है, करा नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2020-21 में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? तो पहले स्थान पर आपका केरल है, और सबसे लास्ट स्थान किसका है? तो बिहार का है सबसे लास्ट स्थान। इसमें आपको याद रखना है कि नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है क्या? तो सतत विकास लक्ष्य जो राज्य के अंदर होता है, ठीक है। तो पहले स्थान पे कौन है? केरल है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि ग्लोबल यानी कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत को कितना रैंकिंग नुकसान हुआ है? तो देखिए सबसे पहले बात, अगर आपको पीछे वाला याद है तो उसको जोड़ के आप आगे जा सकते हैं, जैसे कि मैं आपको बताया। तो देखिए 2020 में भारत का रैंक कितना था? तो 94 था, और 2021 में कितना हो गया? तो 100 आपका एक हो गया। तो कितना रैंक का नुकसान हुआ है? तो सात रैंक का नुकसान हुआ है। और ये आपको अच्छे से याद रखना है, भारत का इसमें बहुत ज़्यादा खराब रैंक है ऐसा आप मान सकते हैं, क्योंकि कितने देशों के बीच जारी किया गया? तो 116 देशों के बीच में भारत का 101वां स्थान है। समझ गए बातों को? तो ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। सात मतलब नुकसान हुआ है, और दो हज़ार बीस का पूछ ले तो चौरानवे था, नाइन्टी फोर था, और दो हज़ार इक्कीस का पूछ ले तो एक सौ एक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका पाँच नंबर, क्या कह रहा है कि हाल ही में जारी किया गया वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में कौन सा देश प्रथम स्थान पे है? तो इसमें प्रथम स्थान पे कौन सा देश है? तो प्रथम स्थान पे आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, आइसलैंड हो जाएगा। देखिए आइसलैंड का मतलब है आपको क्या समझते हैं कि मतलब थोड़ा थोड़ा आइस जैसे फीलिंग देता है ना, तो बिल्कुल ठंडा ठंडा है, मतलब बिल्कुल शांत है। तो कौन सा देश हो जाएगा? तो आइसलैंड हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका, ठीक है, पहले स्थान पर। और भारत का इसमें कौन सा स्थान है? तो भारत का इसमें एक सौ स्थान है। और ये कितने देशों के बीच जारी किया जाता है? तो एक देशों के बीच जारी किया जाता है। और सबसे लास्ट देश कौन है? तो अफगानिस्तान हो जाएगा। आपका ऑप्शन ये हो जाएगा जो बी में लिखा हुआ है, अफगानिस्तान सबसे लास्ट है। समझ गए बातों का मतलब सबसे ज़्यादा मतलब शांति के मामले में सबसे पीछे जो है ये अफगानिस्तान हो जाएगा और भारत है एक सौ पैंतीस नंबर पर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका है छः नंबर क्वेश्चन, क्या कर रहा है कि आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो देखिए ये जारी किया जाता है एक्चुअली इस बेसिस पे कि उस देश के लोग कितना आर्थिक के मामले में समृद्ध हैं, ठीक है। तो इसमें भारत के कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, 121 हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए आपका सात नंबर क्वेश्चन है कि वर्तमान में वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2021 में भारत को किस स्थान पर रखा गया? तो देखिए हैप्पीनेस इंडेक्स ये हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन आता है, तो हैप्पीनेस इंडेक्स में जो भारत है ये आपका ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ उनचालीसवें नंबर पे। कितने नंबर पे? एक सौ उनचालीस नंबर पे। और पहले स्थान पे कौन है? तो आपको फर्स्ट स्थान भी याद रखना है, तो कौन है? फिनलैंड है। कौन है? फिनलैंड। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन, तो फर्स्ट स्थान पे आपका फिनलैंड है। और भारत है कितने? तो एक सौ उनचालीसवें नंबर पे है। और ये कितने देशों के बीच जारी किया गया था? तो ये जारी किया गया था आपका एक सौ उनचास देशों के बीच। एक सौ उनचास में भारत का स्थान कितना है? एक सौ उनचालीस है, मतलब बेकार ही है ऐसा समझिए, ठीक है। और पहला नंबर आपको याद रखना है फिनलैंड। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका आठ नंबर, क्या कह रहा है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत यानी कि 2021 में प्रथम स्थान पर किस देश को रखा गया? तो देखिए प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में प्रथम स्थान पे जो रखा गया ये आपको ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए नहीं सॉरी ऑप्शन बी हो जाएगा, नॉर्वे को रखा गया। किसको रखा गया? नॉर्वे को। और इसमें भारत का कौन सा स्थान है? तो एक सौ बयालीसवां स्थान है। किसमें? तो प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो एक सौ बयालीसवां स्थान है। और पहले स्थान पे कौन है? तो नॉर्वे है आपका। पहले स्थान पर कौन है? नॉर्वे। और कितने देशों के बीच जारी किया था? तो एक सौ अस्सी देशों के बीच में भारत का जो स्वतंत्रता यानी कि प्रेस स्वतंत्रता है कितना है? तो एक सौ बयालीस नंबर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका नौ नंबर, क्या कह रहा है कि फ्रीडम यानी कि freedom in the world report ये मतलब 2021 में भारत किस स्थान पे रहा है? तो 2021 में जो भारत रहा ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, सड़सठवें नंबर पे रहा। कितने नंबर पे? सड़सठ नंबर पे। और पहला नंबर पे कौन रहा? तो देखिए फर्स्ट नंबर पे तीन गो कंट्री आपको याद रखना, जैसे कि फिनलैंड हो गया, नॉर्वे हो गया और स्वीडन हो गया। तो ये तीनों देश किस नंबर पे? तो पहले नंबर पे। किसमें? तो यानी कि freedom in the world report में पहले नंबर पे कौन है? तो फिनलैंड है, नॉर्वे है और स्वीडन है। और भारत कितने नंबर पे? तो सड़सठ नंबर पे है। तो ये सब क्वेश्चन को आप दो से तीन बार रिपीट कीजिएगा ना तो आपको सब कुछ एग्जाम में याद रहेगा, ठीक है। हमें बहुत ज़्यादा ट्रिक नहीं बनाने आता है दोस्तों, इसके लिए सॉरी, ठीक है। लेकिन हाँ, आप अगर दो तीन बार रिपीट करते हैं और मैं पीडीएफ भी दे दूंगा, तो इसे पढ़ के आपका एग्जाम में अच्छा नंबर जरूर आ जाएगा। देखिए 10 नंबर क्वेश्चन है कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 किस संस्था द्वारा जारी यानी कि की गई। तो देखिए ये जो यानी कि जेंडर गैप रिपोर्ट जो जारी किया जाता है तो ये किस बेसिस पे कि उस देश के अंदर महिला और पुरुष के बीच कितना समानता है तो उसी बेसिस पे जारी किया जाता है। तो ये किसके द्वारा जारी किया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, बी हो जाएगा, यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ये जारी किया गया। फर्स्ट प्लेस पे इसमें कौन है, तो आइसलैंड है। इसमें फर्स्ट नंबर पे कौन है, तो आइसलैंड है इसमें पहले नंबर पर, ठीक है। यहाँ मतलब स्त्री और पुरुष के बीच में मतलब ये दिखाया था कि लिंग का समानता कितना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, एक चीज़ आपको इसमें याद रखना है, अगर आप याद रखना चाहते हैं ये रख लीजिए कि भारत का स्थान इसमें कितना है। तो देखिए भारत का इसमें स्थान है एक सौ चवालीस, सॉरी एक सौ चालीसवां स्थान है। ये किस वर्ष का है, तो ये है आपका 2021 का भारत का स्थान है। अगर 2020 की बात करें कि भारत का स्थान क्या था, तो 2020 में जो भारत का स्थान था ये आपका 112 नंबर था। मतलब एक साल में भारत कितना, तो 28 पैदान पीछे फिसल गया, समझ रहे हैं ना, मतलब बहुत पीछे भाग गया है भारत इसमें, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि हाल ही में जारी हाल ही में जारी की गई वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान है। तो देखिए इसमें जो आपका भारत का स्थान है ऑप्शन ए हो जाएगा चौदहवां स्थान है। ये किस बेसिस पे जारी किया जाता है कि किस देश के मतलब किस देश के द्वारा सबसे ज़्यादा डोनेशन दिया गया, तो ये मतलब चैरिटी जो फाउंडेशन होता है ना उसी के द्वारा ये जारी किया जाता है। और पहले स्थान पर कौन है इसमें, तो पहले स्थान पर इंडोनेशिया है। और भारत कितने स्थान पर, तो चौदह नंबर पर है भारत इसमें, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है आपका बारह नंबर, क्या कह रहा है कि यानी कि भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार बौद्ध सूचकांक 2020 में पहला स्थान किस देश को दिया गया। तो पहला स्थान किस देश को दिया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका मतलब न्यूजीलैंड और डेनमार्क दोनों होगा, लेकिन इसका ऑप्शन में क्या दिए थे, एक ही दिया है डेनमार्क, तो लेकिन आपको याद रखना है डेनमार्क के साथ न्यूजीलैंड भी है, क्योंकि हो सकता है आपको ऑप्शन में डेनमार्क ना दे तो न्यूजीलैंड भी दे सकता है। भारत का इसमें कितना स्थान है, तो भारत का जो स्थान है वो छियासीवा नंबर है भारत का। कौन सा नंबर है, एट्टी सिक्स नंबर है इसमें भारत का स्थान। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका तेरह नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, ये क्वेश्चन पिछले बार भी पूछा गया था NTPC के एग्जाम में, ठीक है। देखिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है, तो किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है, तो इसका आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा ये जारी किया जाता है। किसके द्वारा, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा जारी किया जाता है। पहले स्थान पर इसमें कौन है, तो स्विट्जरलैंड है पहले स्थान पर। और भारत का इसमें स्थान कितना है, तो भारत का इसमें स्थान है छियालीस नंबर का है। कितने, छियालीस नंबर पे, ये मतलब 46 नंबर पे भारत है। कितने देशों के बीच में ये जारी किया गया, तो 173 देश के बीच में ये चीज़ें जारी किया गया है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है, एक से दो बार सुनिएगा आपको अच्छा से याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्या कह रहा है कि वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2021 किस स्थान यानी कि किस संस्था द्वारा जारी किया गया? तो किस संस्था के द्वारा जारी किया गया? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया गया, यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ये जारी किया गया, ठीक है। और ये किस बेसिस पे जारी किया जाता है? तो वहाँ मतलब उस देश का पर्यावरण का स्थिति क्या है, ठीक है, वहाँ पे आर्थिक विकास कैसा है, ऊर्जा का वहाँ पे कैसे लोग सुरक्षित करके रखते हैं, इस बेसिस पे जारी किया जाता है। इसमें भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान है इसमें सतासीवां नंबर का स्थान है भारत का, ठीक है। और पहले स्थान पे कौन है? तो स्वीडन है इसमें पहले स्थान पे। पहले स्थान पे कौन है? तो फर्स्ट स्थान पे इसमें कौन है? तो स्वीडन है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका पंद्रह नंबर, क्या कह रहा है कि ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 किस संस्था द्वारा जारी किया गया, ठीक है। तो किस संस्था के द्वारा जारी किया गया? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स जो है ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें पहले स्थान पे कौन है? तो सिंगापुर है। पहले स्थान पे कौन है? तो फर्स्ट स्थान पे इसमें सिंगापुर है, ठीक है। और भारत का जो इसमें स्थान है कितना है? तो एक सौ सोलहवां स्थान है भारत का। कितने देशों में से? तो एक सौ चौहत्तर देशों में से भारत का कौन सा स्थान है? तो एक सौ सोलहवां स्थान है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका सोलह नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स 2020-21 में पहला स्थान किस देश को प्राप्त हुआ? तो इसमें पहला स्थान किस देश को प्राप्त हुआ? तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, सिंगापुर को पहला स्थान प्राप्त हुआ, जबकि भारत को इसमें कौन सा? तो 122वां स्थान प्राप्त हुआ, 112 नहीं, 122वां स्थान जो है किसको प्राप्त हुआ? भारत को। और पहला स्थान किसको प्राप्त हुआ? तो सिंगापुर के। तो इसके लिए सिर्फ मतलब पहला स्थान आप ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, हालांकि आप दोनों याद रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। दोस्तों मैं एक चीज़ बता दूं, देखिए ये मतलब आपका जो पीडीएफ है सात आठ पेज दस पेज का होगा ना, इसको अगर आप प्रिंट ले लेते हैं और जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ उसको अगर इसके ऊपर आप लिख लेते हैं तो बहुत अच्छा आपको कमांड हो जाएगा। समझ गए बातों को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका सत्रह नंबर है, क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से international economy reliance resilience international economy resilience 2021 किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? तो किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, chamber of commerce and industry के द्वारा ये जारी किया जाता है। किसके द्वारा? Chamber of commerce and industry के द्वारा। इसमें पहले स्थान पे कौन है? तो आपका जर्मनी है। इसमें पहले स्थान पे कौन सा? जर्मनी पहले स्थान पे, ठीक है। और इसमें भारत का स्थान कौन सा है? तो इंडिया का इसमें सेकेंड स्थान है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका अठारह नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 किस संस्था द्वारा जारी किया गया? तो किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ये जर्मन वॉच के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें पहले स्थान पे कौन है? तो मोजाम्बिक है पहले स्थान पे। फर्स्ट प्लेस पे अगर आपसे पूछ ले तो कौन है? मोजाम्बिक है पहले स्थान पे। और भारत का इसमें कौन सा रैंक है? तो सेवेंथ रैंक है। किसका? इंडिया का है। कितने देशों में जारी किया गया? तो ये दस देशों के बीच जारी किया गया, जिसमें भारत का स्थान है सातवां, पहले स्थान पर मोजाम्बिक है। और ये जारी किसके द्वारा किया जाता है? तो जर्मन वॉच के द्वारा जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका उन्नीस नंबर, क्या कह रहा है कि जनवरी यानी कि जनवरी 2021 में जारी ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा है? तो देखिए इसमें भारत का स्थान जो है 53 नंबर के, तो ऑप्शन कौन हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, 53 नंबर के इसमें भारत का स्थान है। किसमें? तो ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत का स्थान 53 है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका 20 नंबर, क्या कर रहा है कि सतत विकास रिपोर्ट 2021 किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? तो किस संस्था के द्वारा जारी? तो देखिए यहाँ पे भी आपका सतत लगा हुआ है, देखिए सतत विकास लगा हुआ है ना, तो यहाँ पे भी आपका सतत विकास लगा हुआ है, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा ये जारी किया जाता है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है अच्छे से, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहे हैं कि मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कौन सा रहा? तो देखिए 2021, 2020 में जो भारत का स्थान रहा, एक्चुअली ये 2020 का, लेकिन जारी कब किया गया? तो 2021 में जारी किया गया, ठीक है। तो इसमें भारत का स्थान कौन सा? तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, 131वां स्थान है इसमें भारत का। किसमें? तो मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कौन सा? तो 131वां स्थान है, ये आपको याद रखना है। और देखिए ये जारी किया जाता है किसके द्वारा? तो यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है। और फर्स्ट स्थान पे अगर आपसे पूछ ले तो कौन है? तो नॉर्वे है आपका फर्स्ट स्थान पे। कौन है? नॉर्वे आपका फर्स्ट स्थान पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका 22 नंबर क्वेश्चन है, क्या कर रहा है कि चाइल्ड फ्लोरिशिंग इंडेक्स 2021 में प्रथम स्थान किस देश को प्राप्त आ, मतलब हुआ या किया गया, किस देश के द्वारा किया गया? तो देखिए प्रथम स्थान किस देश को मिला? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, नॉर्वे को मिला प्रथम स्थान। किसको मिला? नॉर्वे को मिला प्रथम स्थान। और इसमें भारत का कितना स्थान है? तो 131वां स्थान है भारत का, आ, मतलब ये इंडिया का है। और प्रथम स्थान किसका है? तो नॉर्वे का है प्रथम स्थान, ठीक है। और ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये दो गो संस्था के द्वारा जारी किया जाता है, यानी कि डब्ल्यू एच ओ प्लस में किसका? तो यूनिसेफ, यानी कि यूनिसेफ के द्वारा जारी किया जाता है। दोनों के द्वारा मिलकर के जारी किया जाता है। पहले स्थान पर नॉर्वे और 131वें नंबर पे भारत है। अगला क्वेश्चन पे देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका कि किस संस्था द्वारा महिला यानी कि किस संस्था द्वारा महिला कारोबार और कानून रिपोर्ट 2021 जारी किया गया? तो ये किस संस्था के द्वारा जारी किया गया? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन ये हो जाएगा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया गया। किस संस्था के द्वारा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया गया। अगला आपका 24 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स 2020-21 में भारत का कौन सा स्थान है? तो देखिए इसमें जो साइबर सिक्योरिटी में ना पहला नंबर पे, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि पहला नंबर पे कौन सा है, तो अमेरिका है पहला नंबर पे, सबसे स्ट्रॉन्ग जो सिक्योरिटी है मतलब साइबर सिक्योरिटी ये अमेरिका के हैं। और भारत कितने नंबर है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा 10वें नंबर पे है भारत। कितने नंबर पे? 10वें नंबर पे भारत। ये किसके द्वारा जारी किया था? तो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के द्वारा जारी किया था। भारत का 10वां स्थान है और पहला स्थान अमेरिका का है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका 25 नंबर, क्या कह रहा है कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स, मतलब देखिए ये जो जारी किया जाता है किस बेसिस पे जारी किया जाता है कि किस देश का सैन्य शक्ति कितना है उसके बेसिस पे जारी किया जाता है। तो 2021 की रिपोर्ट है तो इसमें कितने देश शामिल हुआ है, तो कितने देश शामिल हुआ है, तो इसमें आपका एक सौ मतलब एक सौ अड़तीस देशों को शामिल किया गया है। और इसमें अगर पूछ लिया आपसे कि पहले स्थान पर फर्स्ट नंबर पर कौन सा देश है, तो फर्स्ट नंबर पर सैन्य शक्ति के मामले में अमेरिका है और अपना भारत जो है इंडिया ये फोर्थ नंबर पर है। कितने नंबर पर? फोर्थ नंबर पर इंडिया है सैन्य शक्ति के मामले में, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक बार लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है, और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और लाइक तो आप कर दिए होइएगा, इतना तो हमें विश्वास है, ठीक है। और इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम से ले लीजिएगा, ज्वाइन करके हम आपको कल तक डाल देंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।